Hello friends, welcome to my channel weekend Tadka by Isha Bakshi. Friends, आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ एक हेल्दी रेसिपी। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ Muradabadi Dal की एक स्पेशल रेसिपी जो सब प्रोटीनों से भरपूर है फ्रेंड्स। और अक्सर आपने ये रेसिपी, ये दाल आपने शादियों में स्टॉल में भी देखी होंगी कि स्पेशल स्टॉल लगवाते हैं कई लोग इसी दाल का फ्रेंड्स। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी फ्रेंड्स। तो सबसे पहले मैंने ये मूंगी की दाल ली है जो येलो कलर की होती है, उसको मैंने पानी में अच्छे से वॉश कर लिया है और 15 मिनट्स के लिए मैंने इसे पानी में ही भिगो के रख दिया है। अच्छे से हमने इसे धो लिया है और आप देख सकते हैं पानी बिल्कुल साफ़ हो गया। उसके बाद हमने इस दाल को 15 मिनट के लिए रख दिया भिगो कर। 15 मिनट के बाद हमने एक pressure cooker लिया है जिसमें मैंने पानी डाल दिया है और उसके बाद मैं इसमें दाल भी डाल रही हूँ जो मैंने भिगोई हुई थी। और हमें पानी इतना ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ इतना डालना है कि थोड़ा सा पानी दाल से थोड़ा सा ज़्यादा हो। तो मैंने नमक डाल दिया है और नमक डालने के बाद मैं क्या करूँगी, मैंने ये हींग ली है पर हींग अभी मैं डालूँगी नहीं। आप देख सकते हैं जब दाल उबलने स्टार्ट हो जाएगी तो ये वाइट कलर की झाग आती है फ्रेंड्स। हमें ये सारी झाग निकाल कर उस झाग को हम फेंक देंगे और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे हींग। और हींग डालने के बाद हम pressure cooker को बंद कर देंगे। आप देख सकते हैं कि मैंने इसमें ना ही हल्दी डाली है ना ही लाल मिर्च, कुछ नहीं डाला है। गैस को बंद करने के बाद दो विसल आएंगी। विसल्स के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और उसके बाद pressure cooker खोल कर देखेंगे तो हमारी दाल थोड़ी सी पतली लगेगी। तो हम इसको अच्छे से उबाला आने देंगे। हमें इसे गाढ़ी करना है, इतनी भी गाढ़ी नहीं करना है कि वो हलवा बन जाए। तो आप अभी लगातार ही मेरी वीडियो को कंटिन्यू ही देखते रहिए। हम इसे अभी मीडियम फ्लेम पर रखेंगे, अभी दाल को होने देंगे, अच्छे से उबाले आने देंगे। तो इसके लिए मैंने ये हरी चटनी का यूज़ किया। ये चटनी का भी बनाने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगी फ्रेंड्स, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो अब हम इस दाल में बनाने के लिए मसाला तैयार करेंगे। तो सबसे पहले मैंने इसमें डाला है काला नमक हाफ स्पून, हाफ स्पून मैंने इसमें डाली है लाल मिर्च, हाफ स्पून इसमें डाला है मैंने भुना हुआ जीरा फ्रेंड्स। और लास्ट में मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़ा सा chat masala. Chat masala इसलिए जिससे हमारी दाल का फ्लेवर और टेस्टी लगे हमें।
और ये दाल बच्चे भी शौक़ से खाएं, इसलिए हमने इसमें chat masala डाला है। अब हम क्या करेंगे, मैंने एक प्याज लिया है जिसको बिल्कुल बारीक काट कर रखा है, खीरा काट के रखा है, साथ में टमाटर भी। तो दाल हमारी अब गाढ़ी हो चुकी है और उसको हमने एक बॉल में शिफ्ट कर लिया है। उसके बाद हम सबसे पहले ये जो हमने स्पेशल मसाला बनाया था muradabadi Dal का, वो डालेंगे थोड़ा सा और इस दाल को अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, अब हम इसको एक सर्विंग बॉल में सर्व करने के लिए एक छोटी सी हम बॉल ले लेंगे और हम उसके अंदर ही दाल को एक बहुत अच्छा कैसे हम बनाते हैं उस दाल को, वो मैं आपको बताऊंगी फ्रेंड्स। तो हमने थोड़ी सी दाल एक बॉल में शिफ्ट कर ली है और अब हम इसमें डालेंगे सबसे पहले थोड़ा सा खीरा, थोड़ा सा प्याज, बारीक कटे हुए टमाटर, हरी मिर्च, साथ में हम डालेंगे इसमें चटनी। ये हरी चटनी इस दाल में ज़रूर डलती है फ्रेंड्स। और जो हमने muradabadi Dal का जो मसाला तैयार किया था वो डाला है हमने और अच्छे से हमने दाल के साथ ही मिक्सअप कर लिया। आप देख सकते हैं कि हमारी दाल परफेक्टली रेडी हो चुकी थी, वो गाढ़ी हो चुकी थी और हमने अब बॉल में शिफ्ट कर ली थी। तब मिक्सअप करने के बाद हम थोड़ा सा मसाला जो है वो स्प्रिंकल कर लेंगे दाल में, ताकि हमारी दाल अच्छी सी लगे डेकोरेशन में। थोड़े से टमाटर भी हम ऐसे ही स्प्रिंकल कर लेंगे, खीरा भी स्प्रिंकल कर लेंगे और प्याज भी। ये दाल बहुत ही हेल्दी होती है फ्रेंड्स, इसमें बहुत सारे प्रोटीन होते हैं और लास्ट में मैंने इसमें फ्लेवर के लिए थोड़ा सा lemon juice डाला है फ्रेंड्स। और सब चीज़ें डालने के बाद एक बार अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। आप अगर आपके बच्चे ये दाल नहीं खाते हैं तो जैसे ये रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर करी है, अगर आप बनाएंगे तो आपके बच्चे भी आपके फ़ैन हो जाएंगे फ्रेंड्स। तो मेरी वीडियो अच्छी लगी तो please like, share and subscribe my channel friends, और अपने व्यूज़ मेरे साथ शेयर करना मत भूलिएगा friends. Thanks for watching my video friends. Thank you.